सब्सक्राइब कीजिए Rajdhani educational group Pachkodiya YouTube channel को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और डाउनलोड कीजिए हमारा मोबाइल ऐप भी।
हेलो डियर स्टूडेंट्स, जय हिंद, जय राजधानी। मैं जय कुमार यादव स्वागत करता हूं आप सभी का RAJDHANI EDUCATIONAL GROUP के यूट्यूब चैनल पे। सभी बच्चों को जय राजधानी, मैरी क्रिसमस, गुड आफ्टरनून, नमस्कार, नमस्ते। अब हम स्टार्ट करेंगे। आप सभी का स्वागत है Insect Morphology के जो चैप्टर में हम बात कर रहे थे Entomology क्लास की। Then Entomology class start करते हैं। जय राजधानी सभी को, जय राजधानी। Then हम आज ऑलरेडी लेट हो चुके, तो बिना टाइम वेस्ट के क्लास स्टार्ट करेंगे। जो हमारे चल रहा था Insect Morphology, जो किसका चैप्टर है एक Entomology का। तो Entomology की बात करते हैं, हमारा चैप्टर था Insect Morphology. Then Insect Morphology start करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हमने लास्ट क्लास तक जहां तक डिस्कशन किया था कि लास्ट क्लास में हमने एंटीना का डिस्कशन कर लिया था। अब जो आज की क्लास का जो डिस्कशन होगा वो होगा एक तो विंग्स एंड लेग्स, जो Insect Morphology के मेजर पार्ट्स में आते हैं ना कि जो लेग्स हैं और इंसेक्ट की जो विंग्स है, तो उनके बारे में हम बात करेंगे। हेलो,
एक मिनट प्रोफाइल कर दिया, आवाज़ बंद कर दिया।
उसके अंदर देख वन टू थ्री में
का नाम सो?
शायद इंसेक्ट बिना नाम की आईडी जगह।
अच्छा ठीक।
तो आज की हमारी बात करेंगे वो विंग्स और लेग्स की बात करेंगे। जय राजधानी सभी को, जय राजधानी। हेलो, then अब मैं बात करता हूं लेग्स की। अगर आप सभी लोग रेडी हैं तो हम स्टार्ट करते हैं लेग्स पे, कि लेग्स का जो क्लासिफिकेशन है उसकी स्टार्ट करते हैं कि लेग्स क्या चीज़ है, कहाँ कहाँ प्रेजेंट होती है, कितने पार्ट होते हैं और किस किस टाइप की इसकी लेग्स इंसेक्ट के अंदर हमें मिलती है। मतलब I mean कि इंसेक्ट में लेग्स किस टाइप की होती है। ओके, then अब स्टार्ट करते हैं लेग्स की। तो सबसे पहले मैं ये बोलूँ कि लेग्स का यदि पेयर की बात की जाए तो how much pair of legs are found in the insect. तो इंसेक्ट के अंदर कितने पेयर लेग्स की हमें मिलती है आप लोग बताएंगे। We are ready, okay. तो यदि मैं बात करूं कि लेग्स की कितनी मेरी, how much pair are found, how much pair of legs are found in the insect, then आपका आंसर रहेगा I think सभी बच्चों को बताया कि इंसेक्ट के अंदर यदि बात की जाए तो थ्री पेयर, बिल्कुल कि थ्री पेयर क्या है उसके अंदर लेग्स मिलती हैं। वो कौन कौन से बॉडी रीजन पे मिलती है, मतलब किस किस पार्ट पे या किस बॉडी रीजन की बात करूँ मैं पर्टिकुलरली बॉडी रीजन की, कि ये इंसेक्ट का ये बॉडी है और इस बॉडी के किस रीजन पे क्या नाम है वो पर्टिकुलरली उन रीजन का, तो वो बताएंगे आप कि किस रीजन के ऊपर फर्स्ट सेकंड और थर्ड जो हमारे तीनों पेयर लेग्स के हैं वो मिलते हैं थोरैक्स के ऊपर। Okay, very good. Then thorax की बात कर रहे हैं तो थोरैक्स पे भी कितने बॉडी पार्ट होते हैं, थोरैक्स कितने पार्ट्स में डिवाइड होता है ऑलरेडी। अगर मैं बात करूँ तो थोरैक्स के कितने पार्ट में डिवाइड होता है, उनके क्या क्या नाम है।
अगर थोरेक्स की बात करते हैं अपन कि थोरेक्स कितने पार्ट्स में डिवाइड है, ग्रेट पर्सनालिटी बिल्कुल, अरे मनराज गुजर। तो अब मैं बात करता हूं थोरेक्स की। तो थोरेक्स किस किस पार्ट के अंदर, प्रोथोरेक्स, मेसोथोरेक्स एंड मेटाथोरेक्स, जो किरण ने बताया कि प्रो, मीजो एंड मेटा, तो ये वेरी गुड कि प्रो, मीजो और मेटाथोरेक्स के तीन पार्ट होते हैं, प्रोथोरेक्स, मेसोथोरेक्स एंड मेटाथोरेक्स। मैं अगर इन तीनों की बात करूं, जो फर्स्ट नंबर का पार्ट होता है उसको प्रोथोरेक्स बोलते हैं, जो मिडल में होता है उसको मेसोथोरेक्स बोलते हैं, जो पोस्टीरियर पार्ट है उसको क्या बोलते हैं, metathorax. It means anterior part तो प्रोथोरेक्स हो जाएगा, मिडल पार्ट मेसोथोरेक्स हो जाएगा और लास्ट वन क्या है, मेटाथोरेक्स। सपोज that ये अपना एक थोरेक्स है तो इस पे सिंगल पेयर यहाँ मिलेगा, सेकंड एंड थर्ड। तो ये हमारे तीन पेयर की बात हो गई। ये कहाँ कहाँ मिलते हैं, प्रो, मीजो एंड मेटाथोरेक्स भी। अब मैं बात करता हूँ कि इंसेक्ट की लेग है वो कितने सेगमेंटेड होती है। अगर इंसेक्ट की लेग की सेगमेंट की बात करूँ तो कितने सेगमेंटेड लेग होती है। अगर लेग्स के सेगमेंट की बात की जाए तो कितने सेगमेंटेड होती है लेग्स, टोटल सेगमेंट कितने होते हैं लेग्स के अंदर, देन उनका वन बाय वन, मतलब काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि वो उनकी एक सीरीज पूछता है कि जो इंसेक्ट की लेग है तो सबसे पहले कौन सा पार्ट है, उसके बाद कौन सा है, उसके बाद कौन सा है, तो वन बाय वन करके हम उनके नाम लिखेंगे। तो आप बता दें कि कितने सेगमेंट की लेग होती है, मतलब कितने सेगमेंटेड होती है उसके अंदर जो लेग्स प्रेजेंट है ऑलरेडी। सिक्स सेगमेंट की, वेरी गुड, सिक्स सेगमेंट बच्चों के आंसर आ रहे हैं कि सिक्स सेगमेंट की होती है। उनके नाम अगर आपको बताना चाहूँ तो सिक्स सेगमेंट कौन कौन से हैं, coxa, trochanter, femur, tibia, tarsus and pretarsus, यही होते हैं। आई थिंक आप सब एग्री होंगे कि coxa, femur, tibia, tarsus and pretarsus, बिल्कुल। तो ये इसके छह सेगमेंट हो गए। देन यही सीरीज है कि सबसे पहले जो होता है जो बॉडी से अटैच होता है, मतलब इंसेक्ट है, सब इंसेक्ट की जो लेग है, जो लेग बॉडी से तो अटैच होगी ना कोई ना कोई पार्ट, जो बॉडी से अटैच होता है वो कौन सा होता है, कोक्सा। कौन सा होता है, कोक्सा। उसके बाद आता है ट्रोकेंटर, उसके बाद फीमर। अगर मैं फीमर की एक स्पेशली बताऊं, आप लोगों को पता है, अगर मैं ह्यूमन बींग्स की भी बात करता हूं या अगर इंसेक्ट की बात करते हैं तो भी फीमर में क्या होता है एक्चुअली कि जो सबसे स्ट्रॉन्ग पार्ट होता है, सबसे लॉन्गेस्ट एंड सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट, वो कौन सा होता है, फीमर। अगर अपनी भी बात करते हैं तो अपनी थाई के अंदर फीमर होती है, जो फीमर है वो सबसे स्ट्रॉन्ग है। तो सबसे स्ट्रॉन्ग और सबसे longest part, it means longest and strongest part of the leg, longest and strongest part of the leg कौन सा है, फीमर हो गया। सिंपल। अगर जो बॉडी से अटैच है, मतलब बॉडी से जो अटैच पार्ट हो रहा है, जय राजधानी सर, बिल्कुल जय राजधानी।
जो कोक्सा क्या चीज है, ये इंसेक्ट की बॉडी से अटैच्ड है। तो मैं क्या बता सकता हूँ कि अगर हमारा क्वेश्चन आएगा वो क्या आएगा, फर्स्ट क्वेश्चन तो ये होता है कि ऐसा कौन सा इंसेक्ट की लेग का कौन सा पार्ट है जो इंसेक्ट की बॉडी से अटैच होता है, वो है कोक्सा। देन कौन सा पार्ट है जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है, मतलब सबसे लॉन्गेस्ट और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट, सबसे मजबूत और सबसे लंबा, वो फीमर है। देन टीबिया, टार्सस और प्रीटार्सस। मैं इसमें प्रीटार्सस के कुछ पार्ट होते हैं, मतलब उसके अंदर क्या क्या डिवाइडेशन होता है वो लो आपको बता देता हूँ एक बार। ये थोड़ा सा डीप क्वेश्चन है, आप इस पे फोकस करें, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि किससे रिलेटेड है, आपको डायरेक्ट आंसर करना है, उसमें कोई चीज़ समझने की नहीं है। मैं यहाँ एक छोटे से डायग्राम से बताऊंगा आपको कि जो टार्सस में मतलब क्या क्या पार्ट्स हैं टार्सस के और वो कैसे कैसे डिवाइड है, ठीक है। तो मैं अगर बात करता हूँ इसकी टार्सस की सबसे पहले, तो एक्चुअली जो टार्सस होता है ना, ये एक क्लो, इसके ऊपर एक पेयर ऑफ क्लो होती है। देखो ये कोई पेयर है, ये सपोज that यहां तक हमारी लेग हो गई कि ये फीमर, टीबिया, लेग को हटा ही देते हैं। ये जो है वन पेयर की बात करता हूं मैं, अगर सपोज that क्लो की बात कर लेते हैं सिंपल, तो ये क्लो होता है ऐसे, इसको क्या बोलते हैं, क्लो। डायरेक्ट याद रखना, क्लो बोलते हैं इसको। तो ट्री ट्री प्री टार्सस के बाद में क्या मिलता है, वहां पे क्लो मिलता है एक, और इस क्लो का दूसरा नाम होता है एंग्यूस। तो हम क्या बोल सकते हैं, एंग्यूस या क्लो होता है कहां पे, प्रीटार्सस के एंड पे। जहां पे प्रीटार्सस का एंड होता है, जहां पे प्रीटार्सस खत्म होता है, वहां पे एक पेयर होता है किसका, क्लो का। इस क्लो के पेयर में मतलब जो मीडियन में, इस पेयर के मीडियन के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, एक स्पेशल पार्ट है, उसको बोलते हैं एम्पोडियम। क्या बोलते हैं भाई, एम्पोडियम। मतलब जो मीडियन पार्ट है उसको मैं क्या बोल रहा हूं, एम्पोडियम, और इसी का दूसरा नाम है एरोलियम। समझ में आ रहा है? जहां पे प्रीटार्सस, सपोज दैट ये मान के चलो कि यहां मेरा ये जो मेरी इंसेक्ट की लेग है वो यहां पे फिनिश हो गई, इसके बाद वहां एक पेयर होता है किसका, क्लो का। तो वन पेयर तो क्या है वहां पे क्लो प्रेजेंट है, और इसके जो मीडियन पार्ट है किसका, एक क्लो के बीच में जो मीडियन पार्ट है उसको एम्पोडियम या एरोलियम बोला जाता है। अब क्वेश्चन क्या आता है, वो डायरेक्ट ऐसे आता है कि एरोलियम क्या है, एरोलियम की फिर उसकी डिफाइन करके वो नीचे डेफिनेशन देता है आपको कि अगर एरोलियम की बात करूँ तो वह पूछेगा कि the median pad between the claw, the median pad between the claw is known as, then your answer should be aerolium और empodium. The median pad between the claw is known as aerolium और एम्पोडियम। इसके दो नाम क्यों हैं? इसके दो नाम इसलिए क्योंकि एम्पोडियम है ना, ये सिर्फ डिप्टेरा ऑर्डर के अंदर होता है। किसके अंदर होता है? डिप्टेरा ऑर्डर के अंदर। और जितने भी इंसेक्ट ऑर्डर बच गए उन सब के अंदर हम एरोलियम बोलेंगे।
आई थिंक यहाँ समझ, यहाँ तक समझ में आ रहा है। एरोलियम किस कंडीशन में बोलेंगे और एम्पोडियम किस कंडीशन में बोलेंगे। यदि डिप्टेरा ऑर्डर की बात करूंगा, सपोज दैट डिप्टेरा में जितनी भी अपनी ट्रू फ्लाइज होती है, सपोज दैट हाउस फ्लाई है, तो हाउस फ्लाई किससे बिलोंग करती है, डिप्टेरा से। तो डिप्टेरा तो जब एम्पोडियम कब बोलूंगा, जब सिर्फ डिप्टेरा की बात करूंगा, जैसे हाउस फ्लाई वगैरह की जिनमें ट्रू फ्लाई होती है उनकी बात करूंगा तो एम्पोडियम बोलूंगा, अदरवाइज किसी भी इंसेक्ट की बात होगी तो एरोलियम बोलेंगे। और उसकी डेफिनेशन क्या होगी, the median pad between the claw is known as empodium और एरोलियम। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसका याद रखना कि एरोलियम या एम्पोडियम क्या चीज़ है। ओके, देन अब मैं स्टार्ट करता हूं हमारे क्लासिफिकेशन की, जो लेग का क्लासिफिकेशन है उसको स्टार्ट करते हैं। यहां तक समझ में आया तो मैं क्लासिफिकेशन स्टार्ट करता हूं। आप लोग बता दें एक बार कि एम्पोडियम, एरोलियम और जो लॉन्गेस्ट एंड स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट कौन सा है और जो बॉडी से अटैच पार्ट है वो कौन सा है लेग का, और लेग में कितने सेगमेंट हैं टोटल और कितने सेगमेंट वो उनकी सीरीज क्या है वन बाई वन सीरीज में, और वो कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं प्रो, मीजो और मेटाथोरेक्स पे। अगर यहाँ तक समझ में आ गया तो आप हम सब करें। इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं क्लासिफिकेशन को, कि लेग्स के क्लासिफिकेशन को मैं बात करता हूं कि लेग्स में क्लासिफिकेशन की स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले क्या होगा, इसके अंदर दो ही दो थिंक है कि एक तो हम किसके बेसिस पे उस लेग का नाम, देन उसका पर्पज क्या है, और देन आफ्टर दैट उसके एग्जाम्पल क्या है। ओके, तो मैं यहाँ पे लेग्स का नाम one by one, after that उनका पर्पज और फिर उसके बाद उसके क्लासिफिकेशन की बात करेंगे। ओके, देन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ लिखता हूँ एम्बुलेटरी, एम्बुलेटरी टाइप की लेग। किस टाइप की है लेग भाई, एम्बुलेट। देन इस एम्बुलेटरी का अनदर नाम, एक बार इसके मैं कंप्लीट नाम लिख दूं या फिर पर्पज लिख दूं। पहले मैं इसके कंप्लीट नाम लिख दूं तो कि कौन कौन सी टाइप की लेग है, उसके बाद इनके पर्पज लिखेंगे, देन एग्जाम्पल बताते जाएंगे। एम्बुलेटरी, कुर्सोरियल, साल्टाटोरियल, फोसोरियल। ओके, तो मैं ये क्या नाम लिख या क्या चीज लिख रहा हूं, मैं यहाँ पे नाम लिख रहा हूं कि लेग किस किस टाइप की लेग है जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि ये इसमें किस टाइप की लेग है, ये क्या चीज है। देन रेप्टाटोरियल, फोरेजियल और एक प्रोलेग।
ओके, तो यहाँ मैंने नाम लिख दिया किस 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 टाइप की लेग हमारे के यहाँ क्या हो रही है, यहाँ इसके अंदर प्रेजेंट है। अब इनके पर्पज की बात करता हूं मैं। देखो एम्बुलेटरी होता है ना, एम्बुलेटरी का मतलब होता है चलना, किसी भी चीज मतलब वॉकिंग पर्पज की होती है। इनका काम क्या होता है एम्बुलेटरी लेग का, ये चलने के काम आती है। अगर ये इंसेक्ट एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट कर रहा है तो वो कैसे करेगा कि भाई वॉक करके, तो वॉक करके मतलब ये इनका पर्पज क्या है, वॉकिंग पर्पज। तो ये किस टाइप की लेग हो गई, वॉकिंग टाइप की लेग। देन अगर इसके बाद कुर्सोरियल का मीनिंग क्या होता है, कुर्सोरियल का मतलब होता है कि दौड़ना, मतलब अगर रनिंग से रिलेटेड है तो उसका क्या हो जाएगा, रनिंग टाइप की लेग। देन साल्टाटोरियल का मीनिंग होता है कि एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए जंप, मतलब जंपिंग करके यदि एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो वो जंपिंग टाइप की है, जंपिंग टाइप की लेग। देन फोसोरियल की बात करता हूं, फोसोरियल का मतलब होता है डिगिंग, मतलब एक कुछ कोई इंसेक्ट होते हैं ना जो खुद की फोर लेग से क्या कर लेते हैं कि एक जगह गड्ढा खोद लेते हैं, वो गड्ढा खोदना तो उसको क्या बोलते हैं कि डिगिंग टाइप की है, वो क्या कर रहे हैं वहां पे गड्ढा खोद रहे हैं। देन रेप्टाटोरियल, इसका मतलब होता है प्रेइंग टाइप की, प्रेइंग मतलब किसी भी चीज को पकड़ना। अगर मैं दोनों हाथों से किसी भी व्यक्ति को ऐसे मान लो कि मैं अगर मेरी बाहों में ले लिया तो वो क्या एक प्रेइंग है, मेरे जो हाथ हैं क्या, क्या काम कर रहे हैं, एक रेप्टोरियल टाइप की लेग के, या है हैंड की बात करूंगा तो रेप्टोरियल टाइप के है, है वो हैंड हो जाएंगे मेरे। कि रेप्टोरियल का मीनिंग क्या होता है कि किसी भी चीज़ को पकड़ना, किसी भी चीज़ को पकड़ना। तो ये मान के चलो कि जो रेप्टोरियल या प्रेइंग टाइप है वो क्या है कि किसी को बाहों में लेना। इंसेक्ट क्या करता है, खुद को खुद की बाहों में लेता है, बाहों में लेना जरूरी भी है। देन फोरेजियल टाइप, फोरेजियल का मीनिंग क्या होता है कि एक्चुअली फोरेजियल का मीनिंग होता है पोलन कलेक्शन। क्या होता है, pollen collection. Hello Rajal Chaudhary. Then prolegs, मतलब इनका दूसरा नाम है स्यूडोलेग, स्यूडोलेग्स या फॉल्स लेग। ये तो इनके नॉर्मल नाम हो गए भाई, ये तो क्या हो गए इनके नॉर्मल नाम। अब मैं इनके एग्जाम्पल बताता हूं, एग्जाम्पल याद रखने का तरीका क्या है वो बताता हूं मैं वन बाय वन। तो एम्बुलेटरी का मतलब क्या होता है, वॉकिंग टाइप की। एम्बुलेटरी का मतलब क्या होता है, वॉकिंग टाइप की। नमस्ते परवीन। अगर मैं बात करता हूं वॉकिंग का मतलब देखो एक जगह से दूसरी जगह चलने का काम कर रहा है। आप ग्रास हॉपर का मैं एग्जांपल देता हूं आपको। तो जो ग्रास हॉपर है वो एक जगह से दूसरी जगह चलने का काम करता है या फिर जंप करने का काम करता है, दो ही काम करता है ना। अगर इंसेक्ट जो ग्रास हॉपर है वो एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो वो क्या कैसे चलेगा, या तो चल के जाएगा या फिर जंप करके जाएगा। तो उसमें दो टाइप के लेग होती है, तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना कि एम्बुलेटरी का मतलब होता है वॉकिंग और ये है four leg and middle leg, fore leg and middle leg of grasshopper, fore leg and middle leg of grasshopper. अब देखो कि ग्रासहोपर में तीन पेयर थे लेग के। अर्जुन यादव सर आपके नंबर देना, आप, मैं आपको नंबर दे दूंगा बाद में, आप फेसबुक पे ले लेना, कोई दिक्कत नहीं। ये मतलब वॉकिंग टाइप का मीनिंग क्या हो गया कि चलने वाली लेग, तो चलने वाली लेग्स में ग्रासहोपर के जो आगे वाले दो पेयर्स है ना, तीन पेयर पाए जाते हैं, तो फोर लेग जो आगे आगे होता है उसको फोर लेग बोलते हैं, बीच वाले को मिडल और लास्ट लास्ट वाले को हाइंड लेग। तो फोर लेग और मिडल लेग आगे वाले दोनों क्या काम करते हैं, वो चलने में हेल्प करते हैं कि अगर ग्रासहोपर को एक जगह से सपोज that इस प्लांट पे है, लीव्स पे है, यहाँ पे लीव फीड कर ली, उसके बाद अगर आगे जा रहा है लीव पे, तो वो क्या, क्या करेगा कि वो खुद के जो वॉकिंग टाइप की लेग्स है, चलने वाली लेग्स, उनकी हेल्प लेगा, एक जगह से दूसरी जगह जाने का काम करेगा। तो याद रखना कि वॉकिंग टाइप की लेग्स किसमें पाई जाती है, ग्रासहोपर के अंदर। जो कौन सी लेग होती है, आगे वाली दोनों, कौन सी लेग होती है, आगे वाली दोनों। After that cursorial type, cursorial का मतलब होता है रनिंग, कुर्सोरियल का मतलब क्या होता है, रनिंग। जो ग्रासहोपर होता है ना, ग्रासहोपर वो सॉरी जो कॉकरोच हम लोग देखते हैं जनरली, जो कॉकरोच कहाँ मिलता है, बाथरूम वगैरह में यही मिलता है ना, हाउस होल्ड पेस्ट है ये, वैसे पेस्ट नहीं, फील्ड का पेस्ट नहीं है, कैसा पेस्ट है। अगर आप लोगों के पास आवाज आ रही है तो आप बता दें मेरे को। सर वॉइस नहीं आ रही अभी, आई थिंक सॉर्ट आउट हो गई प्रॉब्लम, आप एक बार देखें, अगर आ गई तो फिर कंटिन्यू करते हैं। ओके हाँ, आई थिंक अब हो गया। हाँ देन हमारा तो वो जो लिखा हुआ था वो ऑलरेडी गायब हो गया था ना, अगेन उसको नोट, मैं यहाँ से नोट डाउन कर देता हूँ, आप लोगों के पास लिखा हुआ है।
Saltatorial, ambulatory हो गया, फोसोरियल हो गया, साल्टाटोरियल हो गया, मानस पेन के पकड़ा, कुर्सोरियल, फोरेजियल एंड प्रोलेग्स, ये थे, या कोई और रह गया तो बता देना आप मेरे को। I think यही थे, नाटाटोरियल एक और है। Then हमने इनके पर्पज की बात कर ली थी कि इनका पर्पज क्या होता है, कि पर्पज की बात करूं तो एम्बुलेटरी वॉकिंग पर्पज में काम आता है। इसकी क्या है purpose, walking, fossorial digging, fossorial digging purpose का, saltatorial jumping, cursorial running, after that forageal pollen collection, forageal pollen collection, prolegs, इनको फॉल्स लेग या फिर मैं दूसरा नाम दे सकता हूं इनको कि pseudo leg. Then natatorial is swimming type. यहां तक कंप्लीट हो गया था। अब इनके एग्जाम्पल की बात करें तो हम, अगर एग्जाम्पल की मैं बात बताऊं then one by one में सबसे पहले हमने वॉकिंग टाइप की बात कर ली थी कि fore leg and middle leg, fore leg and middle leg of grasshopper, of grasshopper. तो ग्रास हॉपर की फोर लेग और मिडल लेग की बात कर ली थी कि फोर लेग और मिडल लेग किस पर्पज में होती है दोनों। Sir voice are not available, अभी तो आ रही होगी, ओके। Then देखो यहाँ तक की बात कर ली थी हमने कि जो फोर लेग है और जो उसकी मिडल लेग है वो दोनों किस पर्पज से हैं, वॉकिंग पर्पज से। आफ्टर that another one है फोसोरियल डिगिंग टाइप की, मतलब काम क्या होता है इनका, डिग करने का, कि ये क्या करते हैं, डिगिंग करने, तो मतलब गड्ढा खोदने का काम करती है। इसकी कौन सी लेग करती है, आगे वाली दोनों पैर, मतलब आगे वाले दोनों पैरों की मैं बात करूंगा तो कौन से हो जाएंगे, फोर लेग हो जाएंगे ना, कि आगे वाले दोनों पैर क्या काम कर रहे हैं, गड्ढा खोदने का काम कर रहे हैं। और गड्ढा खोदने वाला काम है वो कौन करता है ऐसा, मतलब वो जो फोसोरियल जो डिगिंग टाइप है ये मिलती है मोल क्रिकेट के अंदर। और कौन सी लेग की बात कर रहा हूँ, आगे वाले दोनों पैरों की, तो आगे वाले दोनों पैरों की बात होगी तो सबसे पहले तो फोर लेग, और बात किसकी हो रही है, fore leg of mole cricket.
Four leg of mole cricket. Mole cricket समझते हो ना कि क्रिकेट तो क्या होती है, मतलब किसारी होता है ना अपने घर पे किसारी, उसको क्या बोलते हैं, क्रिकेट। तो इसके तीन टाइप होते हैं कि एक हाउस क्रिकेट होती है, एक फील्ड क्रिकेट होती है, एक मोल क्रिकेट होती है। मोल क्रिकेट अगर मैं आपको बताऊं तो मोल क्रिकेट वो होती है जो ब्लैक कलर की होती है। आप लोगों ने सुना होगा जो घर पे अगर रात को ची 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 की जो आवाज़ आती रहती है ना कंटिन्यू एक साउंड में, कि लगातार जो ची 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 की यूं आवाज़ ही बनी रहती है, वो कौन करती है, मोल क्रिकेट। ब्लैक कलर की होती है वो। कैसी होती है, ब्लैक कलर की। घर पे किसारी होती है उसको तो बोलते हैं हम हाउस क्रिकेट। जो हमारी फील्ड में मिलती है, मतलब घर पे किसारी है उसी का ब्लैक कलर कर दो, वो कौन सी हो जाएगी, फील्ड क्रिकेट। और एक बिल्कुल ब्लैकिश कलर की होगी, थोड़ा सा अलग होगा उसके अंदर, जो बिल्कुल आवाज़ें निकालती रहती है, वो हमारे ज़्यादातर फील्ड के अंदर मिलती है और हाउस होल्ड का भी पेस्ट है वो, तो उसका क्या नाम है, मोल क्रिकेट। तो आप लोगों ने सुना है क्या किसी ने आवाज़, जो घर पे रात को अपन जब मान लो बिल्कुल शांत माहौल है तो आवाज़ आती रहती है बिल्कुल ची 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 की लगातार एक चिर्पिंग साउंड, चिर्पिंग टाइप का साउंड। अगर मैं बताऊं किस टाइप का चिर्पिंग, चिर्पिंग मतलब कोई चीज़ बिल्कुल पैनी सी है, ज़्यादा तेज आवाज़ में नहीं है, पर एक कंटिन्यू लगातार साउंड है, उसको क्या बोलते हैं, चिर्पिंग टाइप का साउंड। तो सुना है कभी? नहीं सुना किसी ने, किसी ने नहीं सुना कि वो चिर्पिंग टाइप का साउंड, मतलब जो रात को अगर जैसे बिल्कुल शांत माहौल हो गया, गर्मियों के टाइम की मैं बात बताता हूँ, जनरली जब हम लोग बाहर सोते हैं तो वहाँ पे चिर्पिंग टाइप का एक साउंड बिल्कुल लगातार कंटिन्यू कंटिन्यू आता रहता है, वो मोल क्रिकेट की वजह से आता है। मतलब वो क्या करता है, उसके दोनों पैर हैं उनसे वो गड्ढा खोदता है, उसी के अंदर रहता है, वहाँ से वो साउंड निकालता है। हाँ, चंचल गुप्ता ने कहा यस सर, तो वो जो चिर्पिंग टाइप का साउंड है ना वो मोल क्रिकेट करता है। तो याद रखना उसकी जो आगे वाली पैर है वो क्या काम करता है, वो गड्ढा खोदता है और गड्ढे के अंदर ही रहता है जमीन में, बाहर ऐसे नहीं रहता। तो गड्ढा खोदेगा ना तो गड्ढा तो ऐसे तो नहीं कि मजदूर लेके आएगा, अपनी तरह थोड़ी है कि दो दो सौ रुपये मजदूर मिलवा लो भाई, अपने से तो नहीं खोदता गड्ढा, ये तो खुद का काम खुद करता है। आगे वाले दोनों पैरों से क्या करता है, दोनों पैरों से गड्ढा खोद लेगा और उसके बाद उसके अंदर रहेगा, वहां से आवाज निकालेगा। फोर लेग, वो डिगिंग टाइप की लेग हो जाएगी। आपको इतना सा याद रखना है कि अपने जो किसारी है, किसारी को क्या बोलते हैं, मोल क्रिकेट। और मोल क्रिकेट क्या करती है, दोनों की दोनों पैर खोदने का काम करती है। आफ्टर that saltatorial, saltatorial का मतलब जंपिंग। जंप कौन लगाता है, ग्रास होपर के पास चले जाओगे, ग्रास होपर के पास जाओगे, वहां पे देखोगे वो क्या करता है, जंप करता है, करता है जंप। अगर हम पकड़ने की कोशिश करते हैं तो क्या कर रहा है, वो जंप कर रहा है, एक जगह से दूसरी जगह जंप कर जाता है तुरंत, मतलब जंप करता है, उसमें कुछ एबिलिटी है। तो उसमें क्या एबिलिटी है कि उसके पैर की एबिलिटी है, और पैर की एबिलिटी की हमने दो तो ऑलरेडी बात कर ली कि सर हमने फोर लेग और मिडिल लेग की तो हमें ऑलरेडी पता है कि वो चलने में काम करते हैं। बच गया कौन सा, हाइंड लेग, क्या कर रहा है, जंप करने का काम कर रहा है। तो बिना कुछ सोचे समझे लिख दो यहाँ पे hind leg of grasshopper, hind leg of grasshopper. तो हाइंड लेग क्या काम आ जाएगी उसकी, जंप करने का काम आएगी एक जगह से दूसरी जगह को। वो होते हैं ना कि वो नोटी, जो नोटी बच्चे होते हैं, मतलब शैतान वाले बच्चे, वो शैतानी बच्चे कौन से कि एक जगह से दूसरी जगह क्या करते हैं, वो जंप करते रहते हैं, मतलब उनको तो वो सारे दिन उछलने कूदने का काम।
तो वो चीज़ है, वो उछलने कूदने का काम कौन कर रहा है यहाँ पे? ग्रासहोपर काम कौन सी लेग, लेग मजबूत है उसकी? हाइंड लेग। तो याद रखना ग्रासहोपर में दो टाइप की लेग हो गई, जो फोर लेग और मिडिल लेग वो चलने का काम करती है, पीछे वाले क्या करते हैं? उछलने का काम करते हैं, इसलिए हाइंड लेग को हमने जंपिंग टाइप का नाम दे दिया। इसको क्या बोलते हैं? साल्टाटोरियल बोलते हैं। Then cursorial, cursorial का मतलब होता है दौड़ना, और दौड़ता कौन है? कॉकरोच। एक ही आदमी है जिसकी बॉडी फिट है, दौड़ लगाता है, बैटरी लो भैया, ये बैटरी लो रही है इसकी, चेक कर दो। मानस जो हमारा टेक्निकल टीम है वो चेक कर देंगे अभी जस्ट, कोई दिक्कत नहीं। रनिंग टाइप, दौड़ने का काम कौन करता है? दौड़ने का काम करता है कॉकरोच। तो याद रखना कि कॉकरोच क्या है, जिसमें किस टाइप की लेग पाई जाती है? रनिंग टाइप की, मतलब दौड़ने का काम करता है। अगर मैं इसकी टॉप स्पीड बताऊं ना आपको तो चार फोर पॉइंट सिक्स मतलब चार पॉइंट छह किलोमीटर ये दौड़ सकता है। अगर सिंपल थिंग बताऊं मैं, अगर सिंपल बात बताऊं तो ऐसे मान लो कि यहाँ जोबनेर PACHKODIA से वाया PACHKODIA, फिर सुंडा की डाणी, देन भोजपुरा, फिर जोबनेर और डाणी नागान होता हुआ एक मतलब दो घंटे अगर टाइम दे दोगे कॉकरोच को तो वो जोमदेर चला जाएगा। कहाँ पे चला जाएगा? जोमदेर, जोबनेर नहीं, जोमदेर चला जाएगा। मतलब वहां के लोग जोमदेर ही बोलते हैं, इसलिए याद रखना कि इसकी टॉप स्पीड होती है चार पॉइंट छह किलोमीटर। अभी तक रिकॉर्ड किया गया है कि यदि आप कॉकरोच को एक घंटे तक दौड़ाने का काम करते हो तो फोर पॉइंट सिक्स किलोमीटर तक वो दौड़ सकता है। मतलब रनिंग टाइप की लेग किसके अंदर मिलती है? सिर्फ कॉकरोच में। उसकी बॉडी फिट होती है, वो हमेशा वो दौड़ लगाता है। एक सिंपल आदमी जो दौड़ लगाता है। तो यहाँ कौन जाएगी? All pair, all pair of cockroach, all pair of cockroach, क्योंकि कॉकरोच के पूरे पैर होंगे तभी तो काम कर पाएगा। आप लोगों को यह भी याद रखना ऑल पेयर, यदि सिंगल यदि आपको ऐसे देता है फोर पेयर, मिडल पेयर या लेग पेयर, अगर ऐसे अलग अलग करके देता है तो आपका उसको आंसर नहीं करना। क्योंकि अगर मैं सिंपल से एग्जाम्पल बताऊं कि अगर मेरे को कोई ऐसे बोलना है कि आपको दौड़ना है, चलो ठीक है भाई, अगर मेरा एक पैर काट दे मैं लंगड़ी लंगड़ी दौड़ दूंगा क्या? है क्या पॉसिबल? ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर दोनों पैर काम करेंगे तभी तो मैं दौड़ पाऊंगा। अगर दौड़ लगाना है तो दोनों पैर काम करेंगे तभी दौड़ पाऊंगा, अदरवाइज एक पैर नहीं होगा तो लंगड़ी तो नहीं दौड़ा जाता भाई मेरे से। तो आप लोग जवान हो तो दौड़ सकते हो, पता नहीं, पर याद रखना कि ऑल पेयर ऑफ कॉकरोच जो दौड़ने का काम करते हैं रनिंग टाइप की लेग होती है, किसके अंदर? कॉकरोच के अंदर। देन अब है फोरेजियल टाइप। फोरेजियल का मतलब क्या होता है? Pollen collection. याद रखना ये सबसे इंपॉर्टेंट अगर लेग में है तो ये है कि पोलन कलेक्शन टाइप की लेग किसके अंदर पाई जाती है। पोलन कलेक्शन का काम कौन करता है? सिर्फ और सिर्फ हनी बी। कौन करता है? हनी बी। और हनी बी की कौन सी लेग करती है? पीछे पीछे वाली लेग। उसका मैं एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बता देता हूं, यहां लिख देता हूं उसके बारे में एक बार। Hind leg, hind leg of honey bee, hind leg of honey bee. तो हनी बी की जो हाइंड लेग है वो क्या काम करती है? पोलन कलेक्शन का काम करती है। कि वो पोलन कलेक्शन का मतलब क्या हुआ कि ये क्या करती है हाइंड लेग की, हनी बी की जो हाइंड लेग है वो फ्लोर पे जाएंगी, वहां से पोलन लेंगी और पोलन लेने के बाद उसकी जो पीछे वाली पैर होते हैं ना दोनों, उन दोनों पैर के अंदर देखो क्या चीज़ है, मतलब ये दोनों हैंड लेग है सपोज that, तो ये पैर है हो गया हैंड लेग का, ये हैंड लेग के पैर है, इनके बीच इन पे हेयर लगा, आप तो ऐसे मान लो कि हेयर हैं, बाल हैं, वो क्या बनाते हैं ऐसे जाल सा बनाते हैं। क्या बनाते हैं भाई, जाल। जाल बनाने का मतलब ऐसे एक स्टैंड सा बन जाएगा, उसके ऊपर आराम से वो पोलन रख सकते हैं। फिर इसके ऊपर क्या रख देंगे, ये पोलन। ये कहाँ पे बनता है, ये हैंड लेग के पीछे पीछे वाली लेग में। तो उसकी बात हो गई हैंड लेग भी क्या मिल रहा है, पोलन कलेक्शन के टाइप। और इस जो ये ऐसी कंडीशन होती है इसको बोलते हैं कोर्बिकुला। कोर्बिकुला मतलब उन्होंने वो जाल बनाया ना, दोनों जब उन दोनों पीछे वाले पैर थे, उन दोनों पीछे पैरों से उन जो उनके हेयर थे, हेयर उन्होंने जोड़ लिए, दोनों के बाल जुड़ गए, और जुड़ने के बाद उन्होंने क्या स्ट्रक्चर बनाई, उसको मैंने क्या नाम दे दिया, कोर्बिकुला। तो याद रखना कोर्बिकुला किस में हेल्पफुल होती है कि कोर्बिकुला एक पोलन को ट्रांसफर करने में, एक जगह से दूसरी जगह को पोलन को ट्रांसफर करने में हेल्प होती है। लगभग ये खुद के बॉडी वेट का 25 टू 36%, मतलब आप तो वन थर्ड लगा लो कि अगर हनी बी का जितना वेट होता है ना उसका वन थर्ड ये पोलन कलेक्शन एक जगह से दूसरी जगह लेके जा सकती है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हनी बी कितने पोलन एक बार में लेके जा सकती है, तो खुद की बॉडी वेट का वन थर्ड, खुद की बॉडी वेट का वन थर्ड, ऐसे मान कर लो कि 33% वो खुद की बॉडी वेट का वजन पोलन लेके और अपने कोम्ब के अंदर, अपने छत्ते के अंदर जा सकती है। तो दो इंपॉर्टेंट इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या थे कि कोर्बिकुला क्या चीज़ है कि ये हाइंड लेग में पाई जाती है हनी बी के, जो पोलन को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाती है। तो हनी बी खुद के बॉडी वेट का कितना परसेंट लेके जा सकती है, तो आपका आंसर रहेगा 33%, या रेंज के अंदर एक्चुअलिटी 25 टू 36 के समथिंग मानते हैं इसको, पर वन थर्ड इसका एग्जैक्ट आंसर है कि वन थर्ड मतलब तीसरा हिस्सा खुद का बॉडी वेट का लेके जा सकती है। ऐसे मान लो कि अगर 100 ग्राम की है हनी बी तो वो 33 ग्राम के लेके जा सकती है पोलन एक जगह से दूसरी जगह मतलब ट्रांसफर कर सकती है। तो ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ये दोनों मैंने आपको बता दिया कि कोर्बुला, कोर्बिकुला क्या चीज़ है, कहाँ पे पाई जाती है। देन पोलन कलेक्शन की लेग की टाइप की हो गई कि हैंड लेग हनी बी के अंदर मिल गया। आफ्टर that प्रोलेग्स, इनको फॉल्स लेग ही बोलते हैं, ये बाद में बताऊंगा। इससे पहले ये बताता हूँ नाटाटोरियल। नाटाटोरियल क्या है, स्विमिंग टाइप की, मतलब ये क्या, क्या काम करती हैं स्विमिंग में, ये बिल्कुल तैराकी है। क्या है, तैराकी। तो तैराकी कौन से होते हैं, जो वाटर के पानी में जो रहते होंगे वही तैराकी हो सकते हैं। अगर आप लोगों को मैं ऐसे बोल दूँ कि आपको तैराक बनना है तो आप बन जाओगे क्या एक ही दिन में, ले जाके मैं होद के अंदर डाल दिया कुंड के अंदर, तो वहां जाके तैराक बन जाओगे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। मतलब ये किसके अंदर, जो इंसेक्ट ऑलरेडी उनका नेचर कैसा है, कैसे हैबिटेट में रह रहे हैं, एक्वेटिक हैबिटेट में। एक्वेटिक हैबिटेट का मतलब जहाँ पे पानी पानी है, पानी के अंदर ही उनका रहना खाना सब कुछ होता है, वो एक्वेटिक हैबिटेट है। और एक्वेटिक हैबिटेट में रहने वाले इंसेक्ट में स्विमिंग टाइप की या नाटाटोरियल टाइप की लेग्स पाई जाती है। अगर इसका एग्जांपल बताऊं मैं तो hind leg of water bug, hind leg of water bug, Hind leg of water bug. जो वाटर बग होती है, जो पानी में रहने वाली बग होती है, उसके जो पीछे वाली लेग होती है वो क्या काम करती है, स्विमिंग में हेल्पफुल होती है, एक जगह से दूसरी जगह जाने में हेल्पफुल होती है। ये हमारे इस लेग का बात। देन प्रोलेग्स की मैं बात करता हूँ, ये एक्चुअली कैटरपिलर में पाई जाती है। अब मैं इसके बारे में बताऊंगा थोड़ा कि क्या चीज़ है प्रोलेग्स, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, दो तीन इसकी इंपॉर्टेंट थिंग्स हैं, उनको अलग से नोट डाउन करूंगा। यहाँ तक कि समझ में आ गया। इसके बाद मैं प्रोलेग्स बताना स्टार्ट करता हूँ। ये टाइप्स थे हमारे, वो कंप्लीट हुए कि किस टाइप का है, उनका पर्पज क्या है। आपको एक चीज़ बता दूं मैं कि कभी भी पर्पज के नाम से क्वेश्चन नहीं आएगा, आपको याद करने पड़ेंगे ये नाम। एक्चुअलिटी जो लेग के नाम है, क्या नाम है, लेग के नाम। कभी भी पर्पज से क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। आपका आंसर मतलब आपको जो याद करना है वो क्या चीज़ है कि लेग, वो डायरेक्ट ऐसे पूछेगा एम्बुलेटरी लेग किसके अंदर मिलती है, और साल्टाटोरियल लेग किसमें मिलती है, इवन नाटाटोरियल लेग किसमें मिलती है, कुर्सोरियल किसमें मिलते हैं, फोरेजियल। तो आपको याद रखना कि फोसोरियल और जो वगैरह जितनी भी अपनी लेग्स है ना, ये सारी आपको याद पढ़नी पड़ेगी। अगर आप, एक चीज़ है, बहुत से बच्चों के मेरे पास एक्चुअली मैसेज आते रहते हैं कि सर जो हमने एम्बुलेटरी पढ़ी वो किसी और में पढ़ ली, हमने कॉकरोच में पढ़ी, जो मैंने लिख दिया वो एग्जैक्ट है, आप नो टेंशन, मतलब इसको पढ़ लें, इसके बाद कोई कन्फ्यूजन नहीं है आपको कि ये आपका गलत हो सकता है। अगर आपको ऐसे लगता है कि आपका जी सर आपने बताया वो गलत है, हमने किसी और बुक में और पढ़ा, तो आप मेरे से कंसल्ट कर लें, मैं बता दूंगा। अदरवाइज जो मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ वो बिल्कुल सही है। इट मीन्स मैं एक वो कहते हैं ना कि किसी चीज़ का निचोड़, तो मैं जो बुक में से जो मेरे को मिलाने की जो सही आंसर है वो मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ। बाकी अगर आप जैसे जैसे कुछ बच्चों के मैसेज आए थे थोड़े दिन पहले कि सर ये जो एम्बुलेटरी टाइप के लेग बताते हैं आप, वो तो कॉकरोच के अंदर होती है, जबकि याद रखना है कि कॉकरोच तो दौड़ता है, इतना सा माइंड में याद रख लेना कॉकरोच के लिए कि कॉकरोच दौड़ता है, चलता नहीं है, जो दौड़ता है। हमने स्पीड भी याद कर ली कि फोर पॉइंट सिक्स। रेप्टाटोरियल का भी बताओ, हाँ रेप्टाटोरियल का भी बता देते हैं, ओके। रेप्टाटोरियल लेग होती है ना, ये इनको बोलते हैं प्रेइंग लेग। क्या चीज़ है प्रेइंग लेग? मतलब ये लेग होती है ना, ये पकड़ने का काम करती हैं। क्या काम करती हैं? पकड़ने का काम करती है। अगर मैं बात करूं मतलब पकड़ने वाले, आप लोगों ने वो देखा है क्या किसी ने प्रेइंग मैंटिड? अगर किसी बच्चे ने प्रेइंग मैंटिड देखा है तो बताओ मुझे, प्रेइंग मैंटिड कैसा होता है? मतलब इतना बड़ा साइज में होता है, लगभग इतना बड़ा साइज में, आगे गर्दन थोड़ी सी मोटी होगी, वो जो सॉरी माउथ क्या होगा उसका थोड़ा मोटा होगा, देन गर्दन बिल्कुल पतली होगी, उसके बाद एब्डोमेन थोड़ा बड़ा हो, वो थोरेक्स बड़ा होगा, देन बिल्कुल जो एब्डोमेन का पार्ट है बिल्कुल पतला सा होगा। तो प्रेइंग मैंटिड देखा है, बिल्कुल ग्रीन कलर का होता है, जो कैसा होता है ग्रीन कलर का, आप लोगों को दिखा दूं मैं तो याद रखना कि ये हमेशा काम भी आता है, ये प्रेइंग मैंटिड वैसे भी काम आता रहेगा ये। तो मतलब ये इसका काम क्या होता है प्रेइंग मैंटिड का एक्चुअली? यस सर देखा है, तो वो प्रेइंग मैंटिड होता है ना, वो उसके जो आगे वाली लेग होती है वो दोनों लेग से क्या करता है कि इंसेक्ट को पकड़ लेता है और खुद को खाने का, मतलब एक्चुअली वो प्रीडेटर है एक, क्या चीज है वो प्रीडेटर। हो जा भाई हो जा, इतना टाइम मत ले।
P R E Y I N G praying M A N T I D praying mantid. देखो भाई ये प्रेइंग मैंटिड अपना ये दिख रहा है आपको, ये वाला, ये क्या चीज है, प्रेइंग मैंटिड। ये दिख रहा है ना प्रेइंग मैंटिड। ये क्या काम करता है एक्चुअली, ये प्रीडेटर नेचर का होता है। प्रीडेटर किसको बोलते हैं, इसको मतलब ये किसी के दूसरे इंसेक्ट के ऊपर डिपेंडेंट रहता है, मतलब डायरेक्ट किसी इंसेक्ट को जो खा जाए ना उसको प्रीडेटर बोलते हैं। अगर मेरे सामने लड्डू रखे हैं, अगर मैं लड्डू को डायरेक्ट खा गया तो उसके लिए मैं प्रीडेटर हूँ। समझ जाना कि साइज में बड़ा होता है प्रीडेटर, और जो अगला उसके लिए होस्ट होता है उसको डायरेक्ट फीड कर जाता है, डायरेक्ट खाता है, उसको क्या बोलते हैं, प्रेइंग मैंटिड। क्या बोलते हैं उसको, प्रेइंग मैंटिड। ये प्रेगमेंटेड के डायग्राम्स हैं। तो ठीक है, देख लिया आपने प्रेगमेंटेड, आई थिंक सबने देखा होगा। तो अब हम बात करते हैं, हमारे प्रेगमेंटेड की बात हो गई, ये क्या काम करता है, अब अपने इंसेक्ट को डायरेक्ट खाता है। तो एग्जाम्पल की बात हो गई, फोर लेग ऑफ प्रेगमेंटेड, क्या हो गया इसका मतलब आगे वाली लेग है तो वो क्या, क्या हो जाएंगी, फोर लेग ऑफ प्रेगमेंटेड। आप लोग भी प्रेगमेंटेड हो, शाम शाम को रोटी मिलती है सभी को, सब प्रेगमेंटेड हो। मान के चलो कि आप रोटी से बड़े हो साइज में, डायरेक्ट रोटी को खा जाते हो, नहीं छोड़ते, प्रेगमेंटेड का काम कर रहे हो। अगर मैं आपके हाथ बताऊं तो कैसे, मतलब ये तो लेग की बात हो गई, किसकी, रेप्टाटोरियल। वहां उस टाइम आपके हाथ क्या काम कर रहे हैं, रेप्टाटोरियल का, डायरेक्ट चेप रहे हैं। रोटी तो फिर भी नहीं मिलती, शादी में मौका मिल जाए ना, आज गुलाब जामुन है बस। मैं जो बंदे जिंदगी में कभी प्रेगमेंटेड नहीं देखा, इतने भयंकर प्रेगमेंटेड बन जाते हैं, रसगुल्ले देखते ही, गुलाब जामुन देखते ही, आहा मजा आ गया भाई, फीलिंग मत लो, कोई बात नहीं, किसी के मुंह में पानी आ जाएगा फिर कोई प्रॉब्लम हो जाएगी यहाँ पे। अभी तो वैसे भी सीजन बंद हो गया, वो कौन सा मल का महीना चल रहा है ना, अब कोई नहीं, कोई मतलब नहीं है। अब बात करते हैं प्रोलेक्स की। कुछ कुछ लड़के तो ऐसे होते हैं कि जब मौका मिल जाए ना, ऐसे प्रेगमेंटेड का आहार नाल सीधी कर देते हैं खुद की। आज तो वैसे भी सोना है, पड़ोसियों की जीमना है, बस मजा आ गया, कोई मतलब नहीं है। ठीक है, प्रोलैक्स की बात करते हैं अब कि प्रोलैग क्या चीज़ है। एक्चुअली प्रोलैग ना जो फॉल्स लेग को बोलते हैं या स्यूडो लेग्स को बोलते हैं। मतलब फॉल्स लेग मतलब एक्चुअलिटी में लेग नहीं होती, एक्चुअलिटी में लेग नहीं होती, पर इनका नाम दे दिया गया। हाँ गुलाब जामुन, किरण मेरे को पता था, किरण को सबसे ज़्यादा पसंद है गुलाब जामुन। तो फॉल्स लेग या स्यूडो लेग, फॉल्स लेग या स्यूडो लेग, तो फॉल्स लेग या स्यूडो लेग्स मतलब एक्चुअली में लेग नहीं होती, ये कहाँ पे प्रेजेंट होती है ये चीज़ और बता दूं मैं। जो अपनी जितनी भी लेग्स थी वो सब थोरेक्स में प्रेजेंट होती है, पर जो प्रोलेक्स होती है वो एब्डोमेन पे प्रेजेंट होती है। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, याद रखना।
इसके जो मैं तीन चार थिंग्स लिखूंगा वो इंपॉर्टेंट ही बताऊंगा आपको ओनली, कि जो क्वेश्चन अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट है। एब्डो जो प्रोलेग है कहाँ पे प्रेजेंट होती है, ये समझ में आ गया क्या? एब्डोमेन पे। याद रखना भाई, जितनी भी लेग होती है इंसेक्ट के अंदर वो सब की सब थोरेक्स पे प्रेजेंट होती है, बट जो स्यूडो लेग्स, फॉल्स लेग या प्रोलेग्स हैं वो एब्डोमेन पे प्रेजेंट होती हैं। ओके, किस पे प्रेजेंट हो रही है? एब्डोमेन पे। अब दूसरी बात, ये प्रोलेग ये चलने में हेल्पफुल नहीं होती अपने कभी भी, कैसे नहीं कि इंसेक्ट इनकी हेल्प से चल सकता है, कभी नहीं चलता। जैसे मतलब ये छोटी होती है साइज में, एक्चुअली बिल्कुल छोटी छोटी सी माइन्यूट सी लेग होती है जो चलने में भी हेल्प नहीं होती। ये कितनी होती हैं? ये पांच होती हैं, पांच लेग होती है। कितनी लेग होती है? पांच लेग। हाँ, स्यूडो लेग्स एब्डोमेन पे प्रेजेंट होता है बेटा। तो पांच लेग्स हैं, तो पांच लेग्स की बात करते हैं, किस किस एब्डोमेन पे पार्ट होते हैं। मतलब एब्डोमेन आठ से ग्यारह भाग में हमने बात की थी कि ये आठ से ग्यारह सेगमेंट के अंदर डिवाइड है। हमने बात की थी शुरू में कि एब्डोमेन आठ से ग्यारह पार्ट्स में डिवाइड है, तो आठ से ग्यारह में कितनी है ये जो प्रोलेग्स हैं? पांच नंबर में होती है। ये कहाँ कहाँ होती है? तीसरे पे, चौथे पे, पांचवें पे, छठे पे और दसवें पे। ये सेगमेंट है। कौन कौन से हैं? पांच हो गई बेटा, पांचों कौन किस किस सेगमेंट पे हैं? तीन नंबर पे, चार नंबर पे, पांच नंबर पे, छह नंबर पे और दस नंबर पे। सेगमेंट थे हमारे ग्यारह, एक, एक से लेके और ग्यारह। तो तीस नंबर पे जाके तीन से तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे और दसवें पे जाके देखेंगे तो हमें प्रोलेग्स मिलती हैं। क्या मिलती हैं? बिल्कुल तीन, चार, पाँच और छः और दस। ये क्या है? सुमित्रा ने बताया कि तीन, चार, पाँच, छः और दस। तो ये आपका आंसर बिल्कुल सही है, यहाँ पे प्रोलेग्स मिलती हैं। देन मैं एक स्पेशल इंसेक्ट की बात करता हूँ, उसका नाम है मस्टर्ड साफ्लाई। क्या नाम है उसका? मस्टर्ड साफ्लाई, मस्टर्ड साफ्लाई। देखो थोड़ा सा मैं सिलेबस से आउट हो जाता हूँ, थोड़ा सा सिलेबस से आउट हो रहा हूँ, मतलब अभी जो आपको बता रहा हूँ उन पर इंपॉर्टेंट थिंग्स है, थोड़ा सा सिलेबस से अपने हटके है, मतलब इस अभी नहीं बताने की चीज़ थी पर वो इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं अभी आप लोगों को बता रहा हूँ कि मस्टर्ड साफ्लाई एकमात्र ऐसा इंसेक्ट है जो हाइमेनोप्टेरा से बिलोंग करता है और हमारे लिए नुकसानदायी है। मतलब हाइमेनोप्टेरा में जितने भी इंसेक्ट होते हैं ना, सब के सब हमने फायदा देते हैं, एक भी नुकसान नहीं पहुंचाता। मैं बात करूँ हनी बी है, टाटिया है, ये जितनी सब के सब क्या है, वो जो अपना क्या है टाटिया के अलावा, मतलब टाटिया तो समझते हो ना, ततैया, वेस्प, अगर कोई दूर बाहर का हो तो ऐसे दिक्कत, जैसे टाटिया क्या चीज़ है। तो उसके अलावा जो ट्राइकोग्रामा है अपना, वो भी हाइमेनोप्टेरा, मतलब ये मान के चलो कि हाइमेनोप्टेरा वाले बेनिफिशियल होते हैं अपने लिए, वो नुकसान नहीं पहुंचाते। एकमात्र इंसेक्ट है मस्टर्ड साफ्लाई। क्या नाम है? मस्टर्ड साफ्लाई। अगर आप लोग इसका नाम देखना चाहो तो अथेलिया लुगेंस प्रॉक्सिमा इसका साइंटिफिक नेम होता है, अथेलिया लुगेंस प्रॉक्सिमा। जय माता जी की, भंवर सिंह जी शेखावत। तो अथेलिया लुगेंस प्रॉक्सिमा है वो क्या चीज़ है कि ये हमारे लिए हार्मफुल है, बेनिफिशियल नहीं है, इंपॉर्टेंट याद रखना। अब आपको क्या याद रखना कि क्वेश्चन क्या आता है, वो यही आता है कि मस्टर्ड साफ्लाई किस ऑर्डर से बिलोंग करती है, तो आपका आंसर रहेगा हाइमेनोप्टेरा। मस्टर्ड साफ्लाई किस ऑर्डर से बिलोंग करती है, सबसे इंपॉर्टेंट है ये।
हाइमेनोप्टेरा से बिलोंग करती है। कौन? मस्टर्ड साफ्लाई। तो मस्टर्ड साफ्लाई हाइमेनोप्टेरा से बिलोंग करती है। देन इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट थिंग्स है कि मस्टर्ड साफ्लाई में आठ प्रोलेग्स पाई जाती हैं, आठ प्रोलेग्स पाई जाती हैं। ये क्वेश्चन ऐसे मान के चलो कि बीएससी जब अपनी स्टार्ट होती है ना, बीएससी फर्स्ट ईयर वहां से स्टार्ट होता है, और जब आप एमएससी पीएचडी करके बाहर निकल जाते हैं तब भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि मस्टर्ड साफ्लाई में कितनी प्रोलेग्स होती है। आपका आंसर रहेगा कि वहाँ आठ पेयर के अंदर, पेयर में होती है एक्चुअली, लेग्स तो किस में होते हैं, पेयर में, तो आठ पेयर प्रोलेग्स पाई जाती है जो सुमित्रा ने बताया, बिल्कुल वेरी गुड। और ये सुमन बेटा ने बताया कि आठ पेयर प्रोलेग्स किस में प्रेजेंट होती है, मस्टर्ड साफ्लाई में। ये क्वेश्चन इस बार दो हज़ार उन्नीस में जब नेट का एग्जाम लगता है ना, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट एमएससी बाद एम एंटो वालों का, तो उसमें भी आया था ये कि मस्टर्ड साफ्लाई में प्रोलेग्स प्रेजेंट होती है या नहीं, तो उसके अंदर प्रेजेंट होती है। आपको पता लग गया कि सर आठ प्रोलेग्स इसके अंदर प्रेजेंट होती है। एक इसकी इंपॉर्टेंट थिंग्स है कि ये आठ की आठ प्रोलेग्स है ना, इन पे क्रोकेट्स नहीं पाए जाते, मतलब थोड़ा सा डीप क्वेश्चन है तो याद रख लेना आप कि क्रोकेट्स नहीं पाए जाते, वहां पे क्रोकेट्स एब्सेंट होते हैं। क्रोकेट्स एब्सेंट, क्रोकेट्स क्या होता है एक्चुअली, जहां पे लेग खत्म हो रही है ना, उस पे एक, एक ऐसे मान के चलो कि लेग जहां पे खत्म हो रही है वहां कोई स्ट्रक्चर ऐसी मिलती है अपने, उसको क्रोकेट्स बोलते हैं। मतलब जो पकड़ने का काम करती है, थोड़ा बहुत जो पकड़ने का काम करती है वो कौन करती है, क्रोकेट्स, जो किसके अंदर एब्सेंट है, मस्टर्ड साफ्लाई में। ये इंपॉर्टेंट थिंग्स थी जो मैंने आपको प्रोलेग्स के रिलेटेड बताई। सबसे पहली चीज तो प्रोलेग्स के कितनी होती है, प्रोलेग्स पांच होती है, कभी भी चलने में हेल्पफुल नहीं होती। वो क्या चीज है, क्रोकेट्स एंटी, हाँ नॉट एब्सेंट होती है उसके अंदर बिल्कुल। तो तीन चार पाँच छः और दस वाले नंबर सेगमेंट पे मिलती हैं। और मस्टर्ड साफ्लाई है उसके अंदर आठ प्रोलेग्स होती हैं, एकमात्र इंसेक्ट है जो हमें हाइमेनोप्टेरा से बिलोंग करता है और हमें नुकसान देता है। तो मस्टर्ड साफ्लाई का नाम क्या है, अथेलिया लुगेंस प्रोक्सिमा उसका नाम है, और हाइमेनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग कर रहा है जो हमें नुकसान दे रहा है। आफ्टर that croquettes इसके अंदर एब्सेंट होती है। यहाँ पे अपनी लेग्स कंप्लीट हुई, यहाँ पे अपनी लेग्स क्या हुई, कंप्लीट हो गया टाइम एक घंटा,
नहीं दस मिनट और।
ओके। तो यहाँ पे क्या हो गई, क्रोकेट्स अपनी कंप्लीट हुई। आफ्टर दैट अब मैं बात करता हूं कि विंग टाइप की इतनी विंग इतनी है कि हम लगभग पांच या दस मिनट के अंदर विंग्स को कंप्लीट कर लेंगे। यहां तक हो गया आपका, super sir ji, very good very good बच्चों। अब देखो, अब मैं बात करता हूं एक बार एंटीना उसकी लेग और बता देता हूं हनी बी की। हनी बी में थोड़ी सी स्पेशल होती है जो कुछ मतलब थोड़े हायर लेवल पे पूछी जाती है वो। बाकी बच्चे याद रखें कि हनी बी के अंदर जो तीन पेयर होते हैं, फर्स्ट पेयर, सेकंड पेयर और थर्ड पेयर।
तो बहुत से बच्चों की क्वेश्चन वो कंफ्यूजन रहता है इसके अंदर। इवन ये मतलब अपने है ना, जब उसके अंदर भी ऐसे पूछते हैं कि जो फर्स्ट पेयर का काम क्या होता है, सेकंड पेयर का क्या काम क्या होता है और थर्ड पेयर का काम क्या होता है। तो फर्स्ट पेयर है, आगे वाली पेयर है, वो क्या करती है, पोलन को हटाती है। कहाँ से, एंटीना से। माउथ पार्ट पे है तो माउथ पार्ट पे आगे वाली, आगे वाली मतलब आगे का काम करेगी। ये याद रखना कि आगे वाली लेग आगे का काम करेगी। तो वो क्या काम करती है कि एंटीना पे अगर जो भी पोलन लगे हैं उनको रिमूव करने का काम करेगी। तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे ये एंटीना क्लीनिंग का काम करती है। क्या याद रखोगे डायरेक्ट कि एंटीना क्लीनिंग का काम करती है, कौन सी, आगे आगे वाली लेग। देन सेकंड पेयर पे आती है। अगर सेकंड पेयर की बात करूं, मतलब ये जो बीच में रहती है, आप तो कहीं भी देख लेना कि जो बीच में रहता है ना उसको तो दमा चौकड़ी मचाने का काम होता है। दमा चौकड़ी का मतलब समझ रहे हो ना कि उसको जो मिल गया वो डाल लिया, ठीक है, क्योंकि आगे कोई नहीं देख रहा, पीछे कोई है, आगे कोई है, तो बीच में सेफ है बिल्कुल, जितना मौका मिल गया उतना चेप लो भाई, वो बीच वाला काम करता है। मतलब ये वैक्स वगैरह जो पिक करने का काम करती है ना, जो मोम होता है, मोम को जो इकट्ठा करने का काम करती है, वो कौन सा काम कर रही है, सेकंड पेयर। इसके अलावा कि मोम को जो अपना छत्ता है उसको कैसा बनाना है, उसको शेप देनी है। आजकल होती है ना, हे वो बिल्कुल यू शेप वाली, वो उसका काम कौन करता है, सेकंड पेयर। मतलब मैं इसके लिए दो नाम लिख सकता हूं, एक तो ये वैक्स पिकिंग का काम करती है, देन अनदर वन है ये कोम्ब शेपिंग का भी काम करती है, कोम्ब शेप को, या फिर कोम्ब को जो शेप दे रही है वो कौन दे रही है, सेकंड पेयर। तो दो हो गए इसके क्या काम है, एक तो वैक्स पिक का काम करती है, एक कोम्ब शेप का काम करती है। देन थर्ड पेयर जो लास्ट लास्ट पीछे वाला पीछे वाला पेयर, अभी हमने बात की थी क्या काम करता है, पोलन कलेक्शन का काम करता है। अभी हमने पढ़ा था कि लास्ट वाला काम क्या कर रहा है, पोलन कलेक्शन का, तो यहाँ हम डायरेक्ट लिख देंगे पोलन कलेक्शन। ये क्वेश्चन मैं स्पेशली करण बेटा के लिए बताया हूँ कि उसने मेरे से एक बार पूछा था कि सर जो मिडल वाली जो पेयर होते हैं उनका काम क्या होता है एक्चुअली। तो याद रखना बेटा कि मिडल वाली जो पेयर होती है उनको वैक्स पिकिंग का काम करती है, वो वैक्स लेके आती है ना बाहर से, तो उनका काम वैक्स करते हैं। उसके बाद उसको कैसी शेप देनी है, शेप तो समझते हो ना बिल्कुल, जैसे ऐसे मान के चलो कि अगर शेप दे रहा है किसी भी चीज़ को, मैं मेरे खुद की बात करना चाहूँ तो हेयर स्टाइल करवा ली नई नई अलग से, फिर बीएड सेट करवा ली, देन नई ड्रेस पहन ली, तो वो क्या है एक शेप दे दिया। तो शेप देने का काम कौन कर रहा है, बीच वाले काम कर रहे हैं शेप देने का, और दमा चौकड़ी मचाने का भी बीच वाले काम कर रहे हैं। तो याद रहे ये तीनों पैर हनी बी की हैं, थोड़ी सी हायर लेवल पे पूछी जाती है, बट आप लोगों को पता होना चाहिए कि फर्स्ट पेयर, सेकंड पेयर और लास्ट पेयर का काम क्या होता है, ये समझ में आ गया। देन मैं कंटिन्यू करता हूँ विंग्स को। तो विंग्स की बात करता हूँ, अगर यहाँ तक समझ में आ गया तो बताइए आप में देखो कि विंग स्टार्ट कर दी जाए या नहीं। अभी टेक्निकल टीम समय बताओ क्या है।
आठ मिनट और।
ओके, यहां तक हो गया तो बेटा विंग्स स्टार्ट कर दिया अब, कि विंग्स के सबसे पहले वही है कि क्लासिफिकेशन की बात विंग में करेंगे। राम गोपाल आर पार गुड, ये ऐसा कौन सा गुड़ दे दिया भाई, इतना बड़ा गुड़ तो कभी स्कूल में टीचर ने ही नहीं दिया, वो भी छोटा सा गुड़ देते थे, आपने बहुत बड़ा दे दिया। चलो बहुत अच्छी बात है, सर्दियों का टाइम है, गुड़ को तो खा लेंगे अपने, क्या दिक्कत है, दे दिया तो आपको रख लेंगे हम, आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। विंग की मैं अब स्टार्ट कर दूं, विंग स्टार्ट कर दूं, अगर लेग तक कंप्लीट हो गया तो आपको, या फिर कोई क्यूरी है तो फिर मेरे को आप बता देना भी इसमें कमेंट करके कि सर मेरे को ये चीज़ समझ नहीं तो मैं उस चीज़ को रिपीट कर दूंगा, अदरवाइज मैं इसको कंटिन्यू करता हूँ विंग्स को। I think सभी के हो गया विंग का नेम और एग्जाम्पल, डायरेक्ट दो ही हैं, दो ही थिंग्स हैं। सर फॉरेस्ट गार्ड सिलेबस कब शुरू करेंगे? बेटा फॉरेस्ट गार्ड का सिलेबस तो फॉरेस्ट वाले बताएंगे, हम तो agriculture वाले आदमी हैं, वो भी बताएंगे आपको। फॉरेस्ट गार्ड का सिलेबस आ गया, ओके ना हम विंग का स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसमें है tegmina, elytra, hemelytra, then fissured, elytra हो गई, हेमिलाइट्रा हो गई, फिस्यूड हो गई, टैगमिना हो गई। एक इसके अलावा हाल्टर्स ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें, हाल्टर्स, हाल्टर्स, मेम्ब्रेनस। तो ये क्या है, इसकी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नाम है। अब मैं इनके एक एक करके एग्जांपल बताता हूँ कि क्या चीज़ है। मतलब ये टैगमिना होती है ना, ये हार्ड स्ट्रक्चर होती है, याद रखना। टैगमिना क्या होती है, एक हार्ड स्ट्रक्चर होती है। और ये टैगमिना के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, मतलब हार्ड स्ट्रक्चर है, इसका काम होता है कि ये एब्डोमेन को कवर करे। क्या करे, एब्डोमेन को कवर करे। तो ये किसके अंदर पाई जाती है, अगर मैं टैगमिना की बात करूँ तो जो ग्रासहोपर होता है और जो कॉकरोच होता है उसमें जो आगे वाली विंग का काम होता है, जो फोर विंग्स होती है ना, उनका क्या काम होता है कि एक चीज और मैं बताना भूल गया इसके अंदर कि एब्डोमेन के जो पार्ट होते हैं ना अपने, प्रो, मीजो और मेटा, ये कौन सा है प्रो, ये कौन सा है मीजो और मेटा। तो याद रखना कि जो विंग प्रेजेंट होती है वो ओनली मीजो पे और मेटा के ऊपर होती है, प्रो के ऊपर प्रेजेंट नहीं होती। या ये चीज याद रखना कि ओनली टू पेयर्स होते हैं ना, कहते हैं कि दो जोड़ी पांखड़ा, तो दो जोड़ी पांखड़ा कहाँ है, पीछे पीछे हैं दोनों, आगे कुछ नहीं है, आगे सिर्फ पैर हैं पीछे वाले दोनों पे, मतलब मीजोथोरेक्स पे और मेटाथोरेक्स पे एक एक पैर क्या प्रेजेंट है वहां पे, विंग का एक एक पैर प्रेजेंट है। Then tegmina का काम क्या होता है, ये हार्ड स्ट्रक्चर है, एब्डोमेन को कवर करने का काम करती है, बिल्कुल मीजो और मेटा पे होता है।
नहीं बेटा, प्रो मीजो मेटा तीनों पे नहीं होता, प्रो पे एब्सेंट होती है, ओनली मीजो और मेटा पे होती है। तो जो टैगमिना है हार्ड स्ट्रक्चर है, एब्डोमेन का कवर करने का काम करती है। कौन सी विंग है? फोर विंग है। और एग्जाम्पल की अगर बात करूं तो fore wing of grasshopper, fore wing of grasshopper and fore wing of grasshopper and cockroach. तो याद रखना है जो कॉकरोच है, हम लोग जो जनरली देखते हैं ना, तो वो क्या है, एक हार्ड स्ट्रक्चर है। कॉकरोच तो सबने देखा है और ग्रास हॉपर भी देखा है। तो कॉकरोच और जो ग्रा, हाँ पटेरोथोरेक्स, पीछे वाले को सुमित्रा ने बताया कि पटेरोथोरेक्स होता है, क्या होता है कि मतलब मीजो और मेटा को जो अगर हम जोड़ देते हैं तो उनको पटेरोथोरेक्स बोलते हैं। तो उसके ऊपर ही विंग प्रेजेंट होती है। Very good. Then elytra क्या है, ये भी एक हार्ड स्ट्रक्चर है, याद रखना ये प्रेजेंट होती है fore wing of beetles, fore wing of beetle. तो जो बिटल होती है ना उनके तीन जोड़ी टांगड़ा, दो जोड़ी पाखड़ा, अरे हाँ विकास, तीन जोड़ी टांगड़ा, दो जोड़ी पाखड़ा ही है। जो बिटल होती है जितनी भी, जो कोई सी भी बिटल हो, चाहे आप ऐसे मान लो एक स्पेशल बिटल होती है ना, लेडी बर्ड बिटल, वो स्पेशल है क्योंकि उसके नाम के, उसका नाम स्पेसिफिक है लेडी बर्ड बिटल, बाकी सब नॉर्मल बिटल हैं। तो वो सेटों में सेट, सांवरिया सेट, बाकी सब फोटो स्टेट। तो लेडी बर्ड बिटल भी एक सबसे स्पेशल है। तो आप याद रखना कि जो जितनी भी बिटल है उनमें इलाइट्रा टाइप की क्या पाई जाती है, विंग पाई जाती है। हाँ ये जो आपने बेटा बिल्कुल लेडी बर्ड बिटल यही है। Then हेमिलाइट्रा, अब इसका मीनिंग थोड़ा सा समझ लो कि इसमें इलाइट्रा तो होता है पर हेमी होता है, हेमी का मतलब आधा। और जो हेमिप्टेरा ऑर्डर होता है ना वो भी, हाँ किरण यही है लेडी बर्ड बिटल, सब बच्चे देख लेना। सर हिंदी गणेशा सिंह, तो बेटा अब इसमें बिटल को तो भ्रंग बोलते हैं ना, भ्रंग। अगर भ्रंग बोलूंगा तो मेरे को भी समझ में नहीं आता वैसे, पर थोड़ा पता है कि भ्रंग बोलते हैं बिटल को I think. तो आपको आंसर वहां पेपर में आएगा ना तो बेटा भ्रंग नहीं लिखाएगा, डायरेक्ट बिटल लिखाता है। हिंदी के अंदर भी वो यूं ही लिख देते हैं बिटल, तो फिर समझ में नहीं बैठेगा कि बिटल क्या चीज़ है। तो भ्रंग तो बेटा आता ही नहीं है। तो आप लोग डायरेक्ट इतनी ज़्यादा कोई मैं वो भी नहीं बता रहा, हिंदी के अंदर बता रहा हूँ, और हिंदी कर देंगे कोई बात नहीं। तो देखो हेमीलाइट्रा है ना, ये मिक्सर है, मतलब इलाइट्रा भी है इसके अंदर, बट इलाइट्रा कैसा है, आधा है, आधा काम करता है। ऐसा ही एक इंसेक्ट ऑर्डर है उसमें आधी चीजें हैं। एक ऐसा इंसेक्ट ऑर्डर जिसके अंदर आधी चीजें हैं, आधी चीजों का मतलब हेमिप्टेरा जो ऑर्डर है ना, हेमिप्टेरा मतलब उसके अंदर उसको फिर दो भागों में बांट दिया, होमोप्टेरा और हेटेरोप्टेरा। मतलब होमो में जिसमें विंग समान होंगी, हेटेरो जिसमें विंग अलग अलग होंगी। मतलब वो आधा काम उसको खुद को पर, मतलब खुद को ही पता नहीं है। अगर मैं आपको पढ़ाने आ गया, मेरे को नहीं पता है कि मेरे को क्या करना है, अब यहाँ मैं लिख रहा हूँ विंग, बता रहा हूँ आपको लेग, तो वो मतलब आधा काम हो रहा है कि इधर कुछ हो रहा है उधर कुछ हो रहा है। ऐसा हेमिप्टेरा ऑर्डर के अंदर होता है कि आधा काम होता है, पता नहीं लगता। तो आप लोग याद रखना हेमिलाइट्रा किस में पाई जाती है, हेमिप्टेरा ऑर्डर में। अगर स्पेशली मैं हेमिप्टेरा ऑर्डर की बात करूं तो इसके दो पार्ट होते हैं, दोनों में किस में पाया जाता है, एक में पाई जाती है हेटेरोप्टेरा के अंदर।
मतलब दो पार्ट कौन कौन से होते हैं, एक हेटेरोप्टेरा होता है और दूसरा होमोप्टेरा होता है। तो हेटेरोप्टेरा के अंदर क्या पाई जाती है, हेमिलाइट्रा। जैसे मैं बताऊं ना कि इलाइट्रा होती है ना, ये कम, ये कोई विंग है, एक हार्ड विंग है, इसमें विंग वेनेशन नहीं होती। विंग वेनेशन क्या चीज़ होती है कि जिसमें विंग मतलब वेंस होती है ना, तो इसमें छह टाइप की वैन होती है, वो मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा आपको। पर छह जो वैन्स होती हैं वो एब्सेंट होती है किसके अंदर, हेमिलाइट्रा में। जबकि इसके अंदर क्या होता है, इसमें स्ट्रक्चर आप देखोगे ना हेमिलाइट्रा की स्ट्रक्चर तो कैसी मिलेगी कि सपोज that ये विंग है अपना, तो वही गोला गोला फेमस है, गोला का गोला बन गया, आगे कुछ नहीं है, पीछे पीछे मिलेगा आपको, मतलब ये विंग वेनेशन है, मतलब इतना आधा हिस्सा क्या है इसका बिल्कुल मेम्ब्रेनस है, उसके अंदर कुछ भी नहीं है, पीछे पीछे के इसके अंदर क्या है वेंस है, इसको इसलिए क्या बोलते हैं हेमिलाइट्रा। इसमें कंप्लीट है तो इलाइट्रा बोल देंगे, इसके अंदर ये आधे के अंदर तो हेमिलाइट्रा बोल देंगे। हाँ, हेलिट्रा हेमिलाइट्रा किसके अंदर हो गया, हेमिप्टेरा और हेटेरोप्टेरा। तो हेमिप्टेरा का दो पार्ट होते हैं, हेमोप्टेरा और हेटेरोप्टेरा। तो सिर्फ हेटेरोप्टेरा में पाया जाता है, होमोप्टेरा में नहीं होता। Then another फिस्यूड विंग, ये होती है प्लूम मोथ के अंदर, plume moth, plume moth, plume moth के अंदर एक इंसेक्ट है प्लूम मोथ। आप डायरेक्ट याद रखना कि प्लूम मोथ में कैसी विंग होती है, फिशूड। मतलब फिशूड क्या चीज होती है, मतलब ऐसे लाइन लाइन से बनी होती है, हार्ड स्ट्रक्चर से होती है, उसको प्लूम मोथ बोलते हैं। वैसे अगर मैं बताऊं तो फोर लेग्स के अंदर तीन प्लूम मोथ मतलब तीन फिशूड होते हैं और हैंड लेग में चार फिशूड होती हैं। वो आपको इतना मतलब नहीं, वो जे आर एफ जो बंदे करते हैं, जे एस आर एफ की तैयारी करते हैं, उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको इतना सा याद रखना है कि प्लूम मोथ में किस टाइप की लेग पाई जाती है, वो विंग होती है, तो फिशूड टाइप की विंग प्लूम मोथ के अंदर मिलती है। Then halteres, देखो ये चीज़ होती है ना, हाल्टर्स क्या चीज़ होती है। अगर मैं हाल्टर्स की बात करूँ एक्चुअली, तो हाल्टर्स क्या है कि एक छोटी स्ट्रक्चर है विंग की, विंग की एक छोटी स्ट्रक्चर जिसको हम हाल्टर्स बोलते हैं। मतलब जितनी विंग होनी चाहिए उतनी ग्रोथ नहीं होती। ये क्या है, एक छोटा है, बोना है, बोनी जो विंग है उसको हाल्टर बोलूंगा। क्या बोलूंगा, बोनी विंग को हाल्टर। तो हाल्टर क्या चीज हो गई कि जो एक छोटी स्ट्रक्चर है किसकी, विंग की, किसके अंदर पाई जाती है, ये पाई जाती है hind wing of true fly, hind wing of true fly. जितनी भी ट्रू फ्लाई है, मतलब डिप्टेरा के अंदर अगर मैं बात करता हूं तो ट्रू फ्लाइज की जो हाइंड विंग होती है वो किसके अंदर होती है, हनी भी क्या बता रहे हो, जो hind wing of true fly है ना उसके अंदर हाल्टर्स। तो याद रखना हाल्टर्स का काम क्या होता है कि छोटी होती है साइज में, ये मेंटेन करने का काम करती है किसी भी, मतलब उसको उसका जो बॉडी का जो बॉडी वेट है उसको किधर घूमना है, किधर जाना है, किधर नहीं जाना, मैनेजमेंट का काम करती है ना, वो कौन करती है, हाल्टर्स। मतलब आपको क्या याद रखना कि hind wing of true fly, बिल्कुल राजेंद्र ने बताया कि hind wing of true fly होती है ना, वो क्या है, हाल्टर्स का काम करती है कि मेंटेन करने का काम करती है। सपोज that इधर मक्खी जा रही है, एकदम से उसको कट लेना है 180 डिग्री में, बिल्कुल यूं वापस आएगी, तो वो हाल्टर्स की हेल्प से करेगी, हाल्टर्स हेल्प करेंगी तो वो मेंटेन हो जाएगी। मतलब मेंटेन करने का काम, स्टेयरिंग का काम कर रही है, ये मान के चलो। कौन, हाल्टर्स, किसके अंदर, जो सत्य फ्लाई है, सत्य फ्लाई का मतलब सत्य मक्खी क्या चीज़ है, जो डिप्टेरा ऑर्डर में आती है ना, उनको ट्रू फ्लाई बोलते हैं।
Then membranes मतलब इसमें मेम्ब्रेन बनी रहती है, ज़्यादातर इंसेक्ट में यही पाई जाती है। कौन सी मेम्ब्रेन? मेम्ब्रेन किसमें, मतलब जिसमें फोर विंग और हैंड विंग की दोनों की बात करूं तो जैसे वेस्प, टाटिया आपका, इसके अलावा अगर बात करूं तो बी, तो बी के अंदर भी ड्रैगन फ्लाई, अपना हेलीकॉप्टर, डैमसल फ्लाई, और कुछ फोर विंग्स भी होती हैं जो ट्रू फ्लाइज है ना, जो ट्रू फ्लाई, उनकी फोर विंग के अंदर भी मेम्ब्रेनस मिलता है। तो हम क्या क्या एग्जाम्पल इसके, वेस्प है, टाटिया है, हनी बी है, इसके अलावा ये तो इसमें जिनमें क्या है fore wing and hind wing दोनों हैं, फोर एंड हैंड विंग। और स्पेशली अगर फोर विंग की बात करूं तो फोर विंग की स्पेशली है ट्रू फ्लाई, फोर विंग की स्पेशली क्या है, ट्रू फ्लाइज। तो ट्रू फ्लाइज की में स्पेशली कौन सी टाइप की पाई जाती है, मेम्ब्रेनस टाइप की। एक और रह गया वो बता देता हूं मैं, उसका नाम है फ्रिंग्ड विंग। फ्रिंग्ड विंग ये स्पेशली किसमें पाया जाता है, थ्रिप्स में। थ्रिप्स के तो नखरे ही अलग हैं। थ्रिप्स का मतलब इसमें कोई भी चीज, हाँ टाटिया, राजेंद्र को अरे भाई टाटिया सबने सुना है, कोई बाहर का नाम थोड़ी है। अब मैं तो मैं आप लोगों के बीच में से टांट्या, किसी ने पॉइंट लगा दिया उसके ऊपर हम मात्रा लगा दी तो मैं नाक में बोलूँगा टांट्या, राजेंद्र वाला बोलूँगा टाट्या, कोई और दो लगा दिया टांट्या, तो वो ही नाम हो जाएंगे। जो फ्रिंग्ड है वो थ्रिप्स के अंदर, ये हमारी यहाँ पे क्या कंप्लीट होती है, जितने भी विंग के टाइप थे वो मैंने कंप्लीट कर दिए। अगर आप लोगों के ये समझ में आ गया तो देन बता दो कि स्पेशली किसका याद रखना है, थ्रिप्स का। थ्रिप्स का कोई एक स्पेशल करेक्टर बता सकता है मेरे को एनीवन कि सर स्पेशल क्या चीज़ है थ्रिप्स के अंदर, कि ये थ्रिप्स में सबसे स्पेशल है, कोई भी बताएगा कि थ्रिप्स के अंदर क्या चीज़ सबसे स्पेशल है, मतलब उसको यूनिक बनाती है। आप लोगों के अगर किसी का पढ़ने का तरीका अच्छा है, किसी का बोलने का तरीका अच्छा है, किसी का पढ़ाने का तरीका अच्छा है, तो वो उसको यूनिक बनाता है। तो यूनिक थ्रिप्स के अंदर क्या चीज़ है वो उसको यूनिक बनाती है, मतलब उसकी अलग से पहचान होती है। या तो इसके पास agriculture बीएससी की डिग्री होगी, या फिर प्राइवेट यूनिवर्सिटी से इसने की होगी, या कोई और काम होगा, कोई भी बता दो। यहाँ पर अगर नहीं बताते तो कोई दिक्कत नहीं, हम बताएंगे। और यहाँ पे अपनी क्लास को अपन समापन देते हैं, इतिश्री करते हैं इसका। यहाँ तक की क्लास आई थिंक जो विंग और लेग्स के टाइप थे वो आपके समझ में आ गए होंगे, तो कर दें इतिश्री। सभी बच्चे बताओ, ओके करते हैं फिर क्लास का एंड अपन यहाँ पे। थैंक यू, जय हिंद, जय राजधानी। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
agriculture में है शानदार करियर और agriculture मतलब rajdhani founda Pachkodiya Jaipur Rajasthan. Agriculture में राजस्थान ही नहीं नॉर्थ इंडिया का किंग कौन, फैसला आप करें। rajdhani founda ने इस साल दी है icar में हिंदुस्तान की कैटेगरी की आठवीं रैंक और सामान्य वर्ग की साठवीं रैंक। राजस्थान JET 2020 में टॉप 10 में से 8 विद्यार्थी, टॉप 50 में 22 विद्यार्थी rajdhani founda PACHKODIA के। बिना JET सीधे प्रवेश 2019 में राजस्थान की तिरसठ परसेंट सीटों पर राजधानी ने किया कब्जा। जहां 90 प्रतिशत बच्चे कर रहे हैं बारहवीं के बाद तैयारी में एक दो साल खराब, वहीं राजधानी ने मचा रहे धूम। बारहवीं के साथ ही JET 2020 में 480 में से निशांत यादव ने प्राप्त किए 408 नंबर, यश शर्मा ने तीन सौ चौरानवे नंबर। इस वर्ष इंस्पायर अवार्ड के रूप में मिलने वाली है दो करोड़ साठ लाख रुपए की स्कॉलरशिप। कक्षा 12 के परिणाम में सत्तानवे प्रतिशत या अधिक एक विद्यार्थी, पिचानवे प्रतिशत या अधिक तीन विद्यार्थी, चौरानवे प्रतिशत या अधिक सात विद्यार्थी, तिरानवे प्रतिशत या अधिक ग्यारह विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक चालीस विद्यार्थी, और वो भी ओवरऑल ऑप्शनल सब्जेक्ट में सौ प्रतिशत लाने वाले दो विद्यार्थी, निन्यानवे प्रतिशत या ज्यादा लाने वाले तीन विद्यार्थी, सत्तानवे प्रतिशत या अधिक लाने वाले उन्नीस विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक लाने वाले एक सौ तिरसठ विद्यार्थी। दसवीं से बारहवीं साइंस व agriculture में अजय कुमार मीणा ने की उनचालीस परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि, रिंकू यादव ने की सैंतीस परसेंट की वृद्धि, नरेश पाटीदार ने छत्तीस परसेंट की वृद्धि। प्रकृति की गोद में दस बीघा में फैला विशाल कैंपस, आधुनिक सुख सुविधा से युक्त separate girls and boys hostels. Rajdhani education group Pachkodia YouTube channel व मोबाइल ऐप पर रोजाना ऑनलाइन क्लासेस भी। icar, JET, BHU, agriculture supervisor, eleven twelfth class के ऑनलाइन कोर्सेज भी उपलब्ध। ग्यारहवीं बारहवीं के साथ और इसके बाद भी icar, JET, BHU की क्लासेज उपलब्ध।
RAJDHANI EDUCATIONAL GROUP Pachkode Jaipur में शामिल है राजधानी साइंस धारा for preparation of NEET JEE, Rajdhani founda for preparation of icar JET BHU, Rajdhani public senior secondary school for all academic classes, Rajdhani girls and boys hostel with modern facilities और रेजिडेंशियल ब्लॉक। साथ ही विजिट करें W W W dot Rajdhani group dot in. Helpline number nine three one four one three zero one three zero, call nine double zero one double zero one three one four.